नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके चैनल Nai Umang में। आज इस वीडियो के बारे में हम बात करने वाले हैं जो अभी Rajasthan High Court में एलडीसी की जो पोस्ट आई हुई है उसके बारे में। यानी उसमें आपके तीन सब्जेक्ट का आपका पेपर होगा, जिसमें हिंदी होगी, हिंदी, इंग्लिश और जीके, जिसमें कुछ Rajasthan gk होगा और कुछ इंडिया लेवल का जीके होगा। तो ये आपका जो आज ये क्लास है, ये आपका हिंदी का एक मॉक टेस्ट होगा, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं संधि के प्रश्नों के बारे में, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, पर्यायवाची, विपरीतार्थक, अनेक अनेकार्थक और शब्द युग्म, संज्ञा, शब्द शुद्धि, वाक्य शुद्धि, वाच्य, क्रिया, वाक्यांश के लिए एक शब्द और मुहावरे और लोकोक्तियों के बारे में ये आपका एक आपका एक पूरा टेस्ट है, जो कि 50 नंबर का, 50 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और एक क्वेश्चन होगा वो 2 नंबर का होगा, यानी आपके 150 क्वेश्चन होंगे पूरे पेपर में और इसको 2 से गुणा करने पर 300 नंबर का आपका पूरा कंप्लीट पेपर होगा। तो ये आपका rajasthan high court LDC के लिए हिन्दी व्याकरण का पहला टेस्ट है, यानी आज आपकी पहली क्लास है। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास को, देखते हैं किस स्टूडेंट के कितने सही होते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है। पहला क्वेश्चन है, शुद्ध शब्द का आपको चयन करना है, यानी आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से आपको शुद्ध शब्द बताना है कौन सा है। तो क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर बी आएगा, ऑप्शन नंबर बी आएगा इसमें बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या आपको यही क्वेश्चन है, इसमें आपको शुद्ध शब्द बताना है और चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, इनमें से आपको बताना है कि शुद्ध शब्द कौन सा है। तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर डी आएगा इसमें बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। इसमें भी आपको क्या शुद्ध वर्तनी बतानी है कौन सी है चार ऑप्शन में से। तो इसमें होगा आपका ऑप्शन नंबर सी कवित्री, बिल्कुल सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी आएगा। जिसने भी ऑप्शन नंबर सी किया वो अपना एक नंबर सॉरी दो नंबर जोड़ सकते हैं। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित शब्द शब्दों के संधि विच्छेद आपको चुनने हैं। 4 से लेकर 7 नंबर क्वेश्चन में आपको क्या संधि विच्छेद चुनने हैं और क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, इसको एक बार ध्यान से देख लें। क्वेश्चन नंबर 4 में बताइए इसका सही संधि विच्छेद क्या होगा, उल्लेख का। तो क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर बी आएगा, उत प्लस में लेख, ऑप्शन नंबर बी जिसने किया बिल्कुल सही जवाब। फिर आपसे पूछा है अत्याचार का, अत्याचार का बताइए क्या होगा, अत्याचार का संधि विच्छेद बताएं।
क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर डी, अति प्लस में आचार। जिसने भी ऑप्शन नंबर डी किया बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। छह नंबर क्वेश्चन में दिगंबर का आपको बताना है सही संधि विच्छेद क्या होगा। दिगंबर का सही संधि विच्छेद बताएं। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर बी किया है दिक प्लस में अंबर, बिल्कुल सही जवाब होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है? पावक। पावक का आपको सही संधि विच्छेद करना है, बताइए क्या आएगा इसमें। तो इसमें आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें बिल्कुल सही जवाब, पाव प्लस में अक आएगा। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्या आपका आठ से बारह नंबर क्वेश्चन तक आपका डायरेक्शन दे रखा है, निम्नलिखित शब्दों के आपको समास बताने हैं। तो क्वेश्चन नंबर आठ में वनवास में आपको बताना है कि समास कौन सा है। वनवास शब्द में समास बताइए कौन सा होगा। क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर ए आएगा तत्पुरुष। जिसने भी ऑप्शन नंबर ए किया बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या है? पंचवटी। क्वेश्चन नंबर नौ में आपको बताना है पंचवटी में आपको समास बताना है। चारों क्वेश्चन आपके सामने है। क्या आएगा इसमें? पंचवटी में समास पूछा है, द्विगु आएगा ऑप्शन नंबर ए। दोनों में ऑप्शन नंबर ए आएगा, आठ में भी और नौ में भी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। पीताम्बर में आपको बताना है कौन सा समास है। पीताम्बर में समास बताइए कौन सा है। चारों ऑप्शन में अगर बात करें ऑप्शन नंबर डी कर्मधारय होगा। फिर है नरोत्तम। नरोत्तम में आपको बताना है समास कौन सा है बताइए। तो क्या आएगा इसमें? तत्पुरुष, ऑप्शन नंबर बी आएगा इसमें भी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है आज जन्म में समास बताना है, बताइए आज जन्म में समास कौन सा होगा। चारों ऑप्शन में से आपका ऑप्शन नंबर बी आएगा तत्पुरुष। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है जो आंख के समक्ष न हो, जो आंख के समक्ष न हो वाक्यांश के लिए एक शब्द आपको बताना है। तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर बी परोक्ष। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है जिसका इंद्रियों से अनुमान न हो सके, जिसका इंद्रियों से अनुमान न हो सके उसको क्या बोलते हैं। तो क्या आएगा इसमें सही जवाब? ऑप्शन नंबर बी अतीन्द्रिय, ऑप्शन नंबर बी आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। ऐसा रोग जिसका उपचार संभव न हो, क्या बोलेंगे उसको? ऐसा रोग जिसका उपचार संभव न हो, तो सही जवाब होगा इसमें ऑप्शन नंबर डी होगा असाध्य। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है जिसको माता पिता का आश्रय न मिला हो उसको क्या बोलते हैं। जिसको माता पिता का आश्रय न मिला हो उसको बताना आपको क्या बोलते हैं। चारों ऑप्शन है वो आपके सामने है। क्या आएगा इसमें?
चार ऑप्शन में से आएगा इसमें option number D, sorry option number C आएगा इसमें अनाथ, ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है चांदी का जूता मारना मुहावरे का अर्थ बताना आपको। चांदी का जूता मारना मुहावरे का अर्थ बताना है, तो सही जवाब होगा इसमें ऑप्शन नंबर बी रिश्वत देना। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। कान का कच्चा होना मुहावरे का अर्थ बताइए। कान का कच्चा होना मुहावरे का अर्थ बताइए, क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी आएगा, सुनी सुनाई बात पर विश्वास करना। जिसने भी ऑप्शन नंबर बी किया बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। उन्नीस बीस होना मुहावरे का अर्थ बताइए। उन्नीस बीस होना क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर ए आएगा, बहुत कम अंतर होना, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है फेंक कर चलाया जाने वाला हथियार को क्या बोलते हैं उसको? फेंक कर चलाए जाने वाले हथियार को क्या बोलते हैं? चार ऑप्शन में से बताइए सही जवाब क्या होगा इसमें? ऑप्शन नंबर ए आएगा अस्त्र। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। डायरेक्शन पढ़ लें, इक्कीस नंबर पच्चीस, इक्कीस से पच्चीस नंबर क्वेश्चन तक आपको बताना है भिन्न अर्थ को व्यक्त करने वाले शब्द का चयन करना आपको, जिसका अर्थ भिन्न हो वो बताइए। क्या आएगा इसमें? तुरंग है, मृगराज है, मृगेंद्र है और व्याघ्र है। तो क्या आएगा इसमें सही जवाब? ऑप्शन नंबर ए आएगा तुरंग। इसके बाद बाईस नंबर क्वेश्चन, पावक, अनल, अनिल, कृषाणु, क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर बी आएगा इसमें अनिल, ऑप्शन नंबर बी। फिर है व्योम, नभ, तल, गगन, इसमें कौन सा है? सही जवाब क्या होगा इसमें? ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें तल। फिर है लोचन है, जलज है, नयन है, चक्षु है, इनमें से बताइए क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी आएगा इसमें जलज। फिर है भागीरथी है, जानवी है, सुरसरिता और कालिंदी है, इनमें बताइए क्या आएगा? तो सही जवाब होगा इसमें ऑप्शन नंबर डी कालिंदी। बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि निर्यात में या निर्यात शब्द में उपसर्ग कौन सा है बताइए। निर्यात शब्द में कौन सा उपसर्ग है? चार ऑप्शन आपके सामने, बताइए सही जवाब क्या होगा। तो आएगा इसमें ऑप्शन नंबर सी निर। फिर है निखिल में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ बताएं। निखिल में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है? क्या आएगा इसमें? नी आएगा ऑप्शन नंबर ए। फिर है परिकिरण में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है बताइए। परिकिरण में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है बताइए। तो सही जवाब क्या होगा इसमें? ऑप्शन नंबर ए आएगा परि। फिर है परिभाषा में कौन सा उपसर्ग है बताइए। परिभाषा में कौन सा उपसर्ग आएगा बताइए। तो इसमें आएगा परि, ऑप्शन नंबर डी परि आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर।
आपको बताना है कि प्रत्यय बताना है, गुणवान में प्रत्यय बताइए कौन सा प्रत्यय उपयोग में हुआ है। गुणवान में प्रत्यय बताइए कौन सा आएगा। तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर बी वान। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। पढ़ाकू में बताएं कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है पढ़ाकू में। तो क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर डी आकू आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। लालिमा में बताएं कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है लालिमा में, या फिर कौन सा प्रत्यय है बताएं। तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर बी ईमा। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। पंकिल में बताना आपको कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है पंकिल में। तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर सी इल आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है अशुद्ध पर्यायवाची कौन सा है इसमें। अशुद्ध पर्यायवाची बताना है असुर का इनमें से कौन सा है बताइए। असुर का अशुद्ध पर्यायवाची बताइए कौन सा होगा। तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर ए रजनीकर आएगा इसमें, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। इंद्र का आपको बताना है अशुद्ध पर्यायवाची कौन सा इनमें से। इंद्र का क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर बी जनार्दन। ये क्या है अशुद्ध पर्यायवाची है। बाकी सुरेश, सहस्राक्ष और सुरपति तीनों क्या इंद्र के पर्यायवाची हैं। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कामदेव का अशुद्ध पर्यायवाची कौन सा इनमें से। क्या आएगा इसमें? सी मरीचि। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। कृष्ण का आपको बताना है अशुद्ध पर्यायवाची कौन सा इनमें से। तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी पुष्पसर। ऑप्शन नंबर डी आएगा पुष्प। बाकी गिरिधर है, मधुसूदन है, दामोदर है, क्या है? कृष्ण के पर्यायवाची हैं। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है विलोम शब्द बताना है। शोषक का विलोम शब्द बताइए। शोषक का विलोम शब्द बताइए क्या आएगा इसमें। चारों ऑप्शन में से ऑप्शन नंबर सी आएगा शोषित। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है सरल का विलोम शब्द क्या आएगा इसमें बताएं। सरल का विलोम शब्द क्या आएगा? चारों ऑप्शन में से ऑप्शन नंबर डी आएगा। क्या आएगा? दुर्लभ और जटिल दोनों ही क्या है? सरल के विलोम शब्द है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। श्वेत का आपको बताना है उचित विलोम शब्द कौन सा होगा। श्वेत का क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर बी श्याम आएगा इसमें, श्वेत का श्याम। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। कीर्ति का आपको बताना है सही विलोम शब्द क्या होगा कीर्ति का। तो क्या आएगा इसमें? कीर्ति का आएगा अपकीर्ति, ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है जो धन को व्यर्थ ही खर्चता खर्च करता हो उसको क्या बोलते हैं? जो धन को व्यर्थ ही खर्च करता हो उसको क्या बोलते हैं? तो इसमें आएगा अपव्ययी, ऑप्शन नंबर बी आएगा। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है जिसका आचरण अच्छा हो उसको क्या बोलते हैं? जिसका आचरण अच्छा हो तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर डी सदाचारी।
बढ़ते नेक्स्ट की ओर, जिसको भेदा न जा सके उसको क्या बोलते हैं? जिसे भेदा न जा सके, तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर बी अभेद्य। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, जिसे कठिनाई से जाना जा सके उसको क्या बोलते हैं? जिसे कठिनाई से जाना जा सके उसको बोलते हैं दुर्गे। ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, जो बाएं हाथ से भी काम कर लेता उसको क्या बोलते हैं? जो बाएं हाथ से काम कर लेता है उसको बोलते हैं सव्यसाची। ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है निम्न में से शुद्ध वाक्य कौन सा है, बताइए। शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, चार ऑप्शन आपके सामने, बताइए सही जवाब क्या होगा इसमें। तो क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर बी, यह मेरी किताब है। यह मेरी किताब, ऑप्शन नंबर बी आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, इसमें भी आपको शुद्ध वाक्य बताना है कौन सा है, बताइए शुद्ध वाक्य कौन सा है। तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर डी, मोहन का व्यवहार अच्छा नहीं है। ऑप्शन नंबर डी आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको फिर शुद्ध वाक्य बताना है, बताइए सही जवाब क्या होगा इसमें, शुद्ध वाक्य बताइए। तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर डी, तुम्हारी घड़ी में कितने बजे हैं। और आज का लास्ट क्वेश्चन क्या है, आपको फिर शुद्ध वाक्य बताना है, बताइए कौन सा होगा इसमें, शुद्ध वाक्य कौन सा होगा चार ऑप्शन में से। तो इसमें आएगा option number D, option number D जिसने किया बिल्कुल सही जवाब। तो ये तो हो गया आपके rajasthan high court LDC के लिए हिन्दी व्याकरण के 50 क्वेश्चन, जो कि आपका पेपर होगा। 50 क्वेश्चन का हिन्दी व्याकरण का पोर्शन आएगा इसमें, और एक क्वेश्चन 2 नंबर का होगा, तो इस तरह से आपके 100 नंबर का होगा ये। तो अब आपको बताना है कि इन 100 नंबर में से आपके कितने नंबर आए हैं, और आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन वो भी आपको प्रेस कर लेना, ताकि जब भी कोई नया वीडियो आए आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए। अगर आपकी कोई क्वेरी है या फिर कोई आपको क्वेश्चन गलत लगता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।